हेलो प्यारे बच्चों, आज हम करेंगे अपना chapter number fifth, the summit within. Summit यानी होता है अपेक्स, टॉप, शिखर, और विद इन मतलब होता है हमारे अंदर का आंतरिक शिखर। ठीक है, इससे पहले हम चार चैप्टर कंप्लीट कर चुके हैं, उनके क्वेश्चन आंसर्स, पोइम्स, उनके क्वेश्चन आंसर्स सब कंप्लीट है। अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखे हैं तो आप चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं बेहतरीन ढंग से एक बेहतरीन चैप्टर। बिफोर यू रीड, आपके पढ़ने से पहले। Major H P S Ahluwalia was a member of the first successful Indian expedition to Mount Everest in 1965. 1965 को माउंट एवरेस्ट पर जाने वाला जो भारतीय अभियान दल था, जिसमें कि माउंट एवरेस्ट पे गए थे, उनमें एक सदस्य कौन थे अपने? एच पी एस अहलूवालिया, जो कि इस चैप्टर के राइटर हैं। ठीक है, एक्सपेडिशन मतलब होता है अभियान। हाउ डिड ही फील, उन्होंने कैसा महसूस किया? When he stood on the highest point in the world, जब वो हाईएस्ट पॉइंट, सबसे उच्चतम बिंदु पर खड़े थे, दुनिया के सबसे उच्चतम बिंदु पर, तब उन्हें कैसा लगा? Let us hear his story, चलिए उनकी स्टोरी सुनते हैं। इन हिज वर्ड्स, उनके शब्दों में। Climbing the summit and then, summit यानी शिखर पे चढ़ना, और द मोर डिफिकल्ट टास्क, और उससे भी कठिन कार्य, of climbing the summit within, अपने आंतरिक शिखर पे चढ़ना, जो कि उससे भी अधिक कठिन काम होता है। किससे अधिक? अपने माउंट एवरेस्ट पे चढ़ने से ज़्यादा मुश्किल काम होता है अपने मन के शिखर पे काबू पाना। चलिए स्टार्ट करते हैं शानदार chapter. All of the emotions which surged through me as I stood on the summit of Everest. Everest के जब शिखर पे खड़ा था उस समय ऑल ऑफ द इमोशन, सारे जो भावनाएं थी मेरे अंदर, सर्ज्ड यानी उमड़ के आ रही थी, बाहर आ रही थी। सर्ज्ड होता है अरोज, सडनली अचानक से उमड़ना, इंटेंसली अचानक से कुछ भाव उमड़ना, उन्हें कहते हैं सर्ज्ड। मेरे अंदर कुछ ऐसे भाव उमड़ने लगे। Looking over miles of panorama below us, कब? जब मैं देख रहा था अपेक्स से, सबसे ऊपर समिट से देख रहा था, पेनोरमा यानी परिदृश्य नीचे की ओर जब देख रहा था, तब मेरे अंदर बहुत से भाव उमड़े। द डोमिनेंट वन, और उनमें सबसे डोमिनेंट, डोमिनेंट यानी प्रमुख, वन एक जो था, आई थिंक वॉज ह्यूमिलिटी, जो कि मैं मानता हूँ, मैं सोचता था कि सबसे प्रमुख क्या था, ह्यूमिलिटी यानी विनम्रता। The physical in me seemed to say, जो फिजिकल मतलब मेरी शारीरिक प्रकृति जो है, मुझे मानो ऐसा कहती हुई प्रतीत हो रही थी, थैंक गॉड, भगवान का शुक्रिया, इट्स ऑल ओवर, कि अब ये पूरा हुआ, ख़त्म हुआ, मतलब चढ़ाई पूरी हुई, माउंट एवरेस्ट पे चढ़ गए। However instead of being jubilant, jubilant का मतलब होता है very happy because of success, जब आप सफलता पे बहुत खुश होते हैं तो उसे कहते हैं जुबलिएंट। हालांकि ज़्यादा खुश होने के बजाय there was a tinge of sadness, थोड़ा सा तंज था, सैडनेस उदासी का, ट्रेस या शेड जिसको कहते हैं टंज, थोड़ा सा मन में कुछ ऐसी कसक रह गई थी। क्या थी?
Was it because I had already done the ultimate, वो ये थी क्योंकि आई हैड, मैं कर चुका था ऑलरेडी पहले से ही अल्टीमेट इन क्लाइंबिंग की चढ़ने पे तो मैं हाईएस्ट पॉइंट अंतिम बिंदु पे चढ़ चुका था, इससे ऊपर तो और जा ही नहीं सकते, ठीक है ना, इससे ऊपर कहाँ जाएं, माउंट एवरेस्ट से ऊपर सबसे ऊंची चोटी पे चढ़ गए, अब इससे ऊपर कहाँ जाएं। And there would be nothing higher to climb, अब इससे ऊपर चढ़ने के लिए कुछ नहीं था। And all roads hereafter would lead down, और यहाँ के बाद सारी सड़कें कहाँ को जाएगी, नीचे की ओर जाएगी, क्योंकि इससे ऊपर जाने का और रास्ता नहीं। तो अपने पोइट कहते हैं कि मैं तो अपेक्स पे चढ़ गया, इससे अलावा कुछ बचा ही नहीं ऊपर जाने को। By climbing the summit of Everest you are overwhelmed by a deep sense of joy and thankfulness. जब आप समिट पे चढ़ जाते हैं इतनी ऊपर पे तो आप अभिभूत होते हैं, बहुत ही ज़्यादा खुश होते हैं। It is a joy which lasts a lifetime, और ये ऐसी खुशी होती है जो जीवन भर लास्ट यानी चलती है, लाइफ टाइम जीवन भर चलती है। The experience changes you completely, और ये जो अनुभव होता है बिल्कुल पूरी तरीके से चेंज कर देता है। The man who has been to the mountains, एक बार आदमी जो माउंटेन्स पे गया, is never the same again, वो कभी भी वही वापस नहीं आता, सेम अगेन वापस नहीं आता। कहने का मतलब उसमें कुछ चेंजेस आ जाते हैं, सकारात्मक भाव जग जाते हैं और कुछ अच्छी फीलिंग आती है, मतलब उसके मनोभाव बदल जाते हैं। As I took back at life after climbing Everest, जब मैं पीछे अपने जीवन में मुड़ के देखता हूँ, क्लाइंबिंग आफ्टर मतलब एवरेस्ट पे चढ़ने के बाद मैं जब देखता हूँ, I cannot, I cannot help remarking about the other summit, तो मैं एक और समिट के बारे में बात किए बिना नहीं रह सकता। कौन सी summit? Summit, the summit of mind. किसकी? माइंड की, हमारे दिमाग में जो मस्तिष्क में होती है उसके बारे में चर्चा किए हुए नहीं रह सकता उसके बिना। नो लेस फॉर्मिडेबल, जो कि न तो कम विकट, and no easier to climb, और न ही चढ़ना आसान। मतलब अपने जो मन का शिखर होता है उसके बारे में चर्चा किए बगैर नहीं रह सकता, क्योंकि वहाँ पे न तो विकट, विकट इन कठिन भी कम नहीं होता है वो, और न ही उस पर चढ़ना आसान होता है। ये दोनों बातें होती है। नेक्स्ट पैराग्राफ में देखिए, even when getting down from the summit, summit से नीचे आने के बाद, शिखर से नीचे आने के बाद, once the physical exhaustion had gone, physical शारीरिक एग्जॉस्शन, एग्जॉस्शन मतलब होता है फैटीग, टायर्डनेस, मतलब थकावट जो होती है शारीरिक, वो तो हैड गॉन जा चुकी होती है। आई बिगिन आस्किंग, और मैंने पूछना शुरू किया माई सेल्फ खुद से, द क्वेश्चन, ये प्रश्न, why I had climbed Everest, कि मैं एवरेस्ट पे क्यों चढ़ा भाई, हम्म? एवरेस्ट पे कहाँ जरूरत थी चढ़ने की, क्यों चढ़ा। Why did the act of reaching the summit have such a hold on my imagination, और ऐसा मेरी इमेजिनेशन में ऐसा विचार ही क्यों आया कि मैं एवरेस्ट पे जाऊं।
मैंने ऐसा क्यों सोचा? ये अपने जो एच पी एस एल वाले हैं ये सोच रहे हैं कि मेरे अंदर ये सवाल आता है वापस आने के बाद मैं वहाँ पे क्यों गया और मेरे दिमाग में ये इमेजिनेशन परिकल्पना क्यों बनी कि मुझे वहाँ जाना चाहिए। It was already a thing of the past, हालांकि अभी ये सिर्फ एक पास्ट की बात रह चुकी थी। समथिंग डन यस्टरडे, जो कल हुआ था। विद एवरी पासिंग डे, प्रत्येक बीतते हुए दिन के साथ, it would become more remote, और ये मोर रिमोट, रिमोट यानी क्षीण होना, कम होना, धीरे धीरे ये बातें पुरानी होती जाएगी। And then what would remain, फिर क्या बचेगा? Would my memories fade slowly away, क्या धीरे धीरे मेरी जो मेमोरीज यादें हैं वो फेड यानी धुंधली हो जाएगी धीरे धीरे, मैं सब कुछ भूल जाऊं क्या क्या धीरे धीरे। All these thoughts lead me to question myself as to why people climb mountains. और ये सारे जो विचार होते हैं मेरे अंदर एक फिर से सवाल उठाते हैं कि लोग पहाड़ों पे क्यों चढ़ते हैं। It is not easy to answer the question, इस प्रश्न का उत्तर देना आसान नहीं। The simplest answer would be, और सबसे सिंपलेस्ट साधारण आंसर ये होगा, एज अदर हैव सेड, जैसा कि कई लोगों ने कहा है, बिकॉज इट इज़ देयर, क्योंकि ये वहाँ पर है। कहने का मतलब वहाँ पे इसलिए जाते हैं क्योंकि सबसे ऊंचा शिखर वही है, इसलिए वहाँ पे जाते हैं। इट प्रेजेंट्स ग्रेट डिफ़िकल्टीज, क्योंकि ये क्या हमारे सामने चुनौतियाँ रखता है, बहुत ही कठिनाइयाँ पेश करता है। Man takes delight in overcoming obstacle, और आदमी को डिलाइट खुशी महसूस होती है ओवरकमिंग विजय पाने में, किस पे? ऑब्स्टेकल्स पे, बाधाओं पे। जब बाधाएं होती हैं तो उस पे विजय पाना आदमी को अच्छा लगता है, इसलिए वहाँ पे लोग जाते हैं। The obstacles in climbing a mountain are physical, जो माउंटेन पे क्लाइंब करने में जो ऑब्स्टेकल बाधाएं आती हैं वो सारी शारीरिक होती हैं, फिजिकल होती है। A climb to a summit means endurance, और आप समिट शिखर पे जाते हैं इसका मतलब है एंड्योरेंस, आपकी जो अंदर की शक्ति होती है उस पे चढ़ने की सामर्थ्य, और परसिस्टेंस एंड विल पावर, आपका दृढ़ निश्चय और आपकी विल पावर यानी आत्मशक्ति, वो सारा आपका सामर्थ्य, दृढ़ता और विल पावर, ये इस पे डिपेंड करता है कि आप समिट पे जा पाओगे या नहीं। The demonstration of these physical qualities is no doubt exhilarating as it was for me also. और ये सारी एक्सिलरेटिंग का मतलब हो गया वेरी एक्साइटिंग, बहुत ही ज़्यादा आनंदप्रद, कोई इसमें डाउट नहीं है, कोई संदेह नहीं कि ये सारी कब हो पाती हैं, जब हम इनको प्रदर्शित करते हैं तभी हम वहाँ जा पाते हैं, और ये सारी चीज़ें मेरे लिए भी थी।
I have a more personal answer to the question, और मेरे पास एक व्यक्तिगत उत्तर भी है इसके लिए। फ्रॉम माय चाइल्डहुड, मेरे बचपन से I have been attracted by mountains, क्योंकि मैं माउंटेन से आकर्षित हुआ हूँ बचपन से ही। अपना ये जो राइटर है एच पी एस एल वाले, ये कहते हैं मुझे तो माउंटेन्स बचपन से ही पसंद थे। I had been miserable lost when away from mountains, और जब मैं माउंटेन्स से जब भी दूर होता तो मैं खोया खोया और मिजरेबल उदास रहता था। इन द प्लेन्स, मैदानों के अंदर। Mountains are nature at its best, और प्रकृति में माउंटेन्स का अपना एक बेस्ट और महत्व रखते हैं, अपने इनकी अलग जगह है। देयर ब्यूटी, उनकी सुंदरता, and majesty pose a great challenge, ये एक मेजेस्टी, इनकी जो आकृष्टता, सुंदरता, ये क्या एक ग्रेट चैलेंज पेश करते हैं, हमारे सामने रखते हैं। And like many I believe that mountains are a means of communion with God, और जैसा कि बहुत से लोग मानते हैं उसी प्रकार मेरा भी ये मानना है कि भगवान के साथ संपर्क साधने में माउंटेन्स की महत्वपूर्ण भूमिका होती है, ऐसा मानते हैं अपने writer. Once having granted this, एक बार ये मान लेने के बाद द क्वेश्चन रिमेन्स, एक प्रश्न बचता है वाई एवरेस्ट की एवरेस्ट ही क्यों? Because it is the highest, क्योंकि ये सबसे ऊपर है। द माइटीएस्ट, क्योंकि ये सबसे माइटीएस्ट शक्तिशाली। And the defied many previous attempts, क्योंकि कई पहले जो डेफिएट्स का मतलब हो गया फ्रस्ट्रेटेड या ऐसे असंभव ये चीज़ हुई है जो पहले कई अटेम्प्ट्स में असफल भी हुए हैं लोग, इसलिए माउंट एवरेस्ट क्यों? क्योंकि हाईएस्ट भी है और माइटेस्ट भी है, इसलिए माउंटेन्स में कौन किसे चुनते हैं लोग? एवरेस्ट को चुनते हैं, वहाँ पे चढ़ाई को चुनते हैं। It takes the last ounce of one's energy, और ये लेती है लास्ट आउंस, अंतिम अंश जो आपकी एनर्जी का होता है वो पूरी ताकत लगानी पड़ती है आपको। It is a brutal struggle, एक ये कठिन संघर्ष होता है विद रॉक एंड आइस, चट्टानों और बर्फ के साथ भयंकर आपका संघर्ष होता है, स्ट्रगल होता है। Once taken up it cannot be given up half way, एक बार आपने अगर शुरू कर दिया आप इसे हाफ वे बीच रास्ते में नहीं छोड़ सकते। Even when one's life at is at stake, यदि किसी का जीवन एट स्टेक इन दांव पर लगा होना, किसी का जीवन भी दांव पर लगा हुआ है तो भी आप इसे आधे रास्ते से नहीं छोड़ सकते। क्यों? क्योंकि the passage back is as difficult as the passage onward, क्योंकि रास्ता नीचे जाने का जितना कठिन है उतना ही आगे जाने का, तो जब उतना ही कठिनाई सहन करनी है तो वापस क्यों जाएं, आगे ही बढ़ना चाहिए। इसलिए इस पे अगर शुरुआत कर दिए तो चलना इसी पे ही है। एंड देन, और तब when the summit is climbed, और जब समिट शिखर पे चढ़ जाते हैं, there is the exhilaration of joy having done something, the sense of a battle fought and won. इसको वन पढ़ेंगे, वन, डब्ल्यू ओ एन, ये वन पढ़ा जाएगा इसे, ठीक है।
वन इन जीतना। अब ये क्या है, ये बिल्कुल युद्ध के जीतने के बराबर ये खुशी प्रदान करता है जब हम शिखर पे चढ़ जाते हैं। There is a feeling of victory and of happiness. यहाँ पे विजय और हैप्पीनेस, बहुत ही खुशी मिलती है जब ऐसा काम कर लेते हैं। ग्लिम्पिसिंग, ग्लिम्पिसिंग होता झलक। A peek in the distance, थोड़ी दूरी से जब चोटी की ओर एक झलक डालते हैं। I get transported to another world, तो मैं एक दूसरी दुनिया में ट्रांसपोर्टेड हो जाता हूँ, खो जाता हूँ। I experience a challenge within myself, और मेरे अंदर खुद ही एक चैलेंज मैं एक्सपीरियंस अनुभव करने लगता हूँ अपने अंदर ही, ऐसे अपने राइटर कहते हैं। जो क्या करता है, which can only be called mystical, जिसको केवल मिस्टिकल यानी स्पिरिचुअल आध्यात्मिक कहा जा सकता है। बाय इट्स ब्यूटी, इसकी सुंदरता से, अलफनेस, इसका अकेलापन या एकांतता से, माइट शक्ति से, रिगिडनेस, रिगिडनेस यानी उबड़ खाबड़ स्थिति से, एंड द डिफिकल्टीज, और जो इसके सामने डिफिकल्टीज एनकाउंटर्ड जिनका हम सामना करते हैं, ऑन द वे रास्ते के अंदर डिफिकल्टी से सामना करते हैं। The peak draws me to it, ये जो सारी चीज़ें होती हैं इन कठिनाइयों का सामना करना पर्वत की चोटी की ओर आकर्षित करती है हमें, ड्रॉज अपनी ओर खींचती है। एज एवरेस्ट डिड, जैसा कि एवरेस्ट ने भी किया। It is a challenge that is difficult to resist, और ये ऐसा चैलेंज होता है जिसे आप मना नहीं कर सकते। Looking back I find that I have not yet fully explained why I climbed Everest. पीछे मुड़ के ये मैं देखता हूँ कि मैंने अभी तक तो पूरा स्पष्ट ही नहीं किया कि मैं एवरेस्ट पे क्यों चढ़ा। इट इज़ लाइक आंसरिंग, ये ऐसा ही उत्तर देने के जैसा होगा जैसे एक क्वेश्चन होता है वाई यू ब्रेथ, कि आप सांस क्यों लेते हैं। मतलब मुझे कोई पूछे कि आप एवरेस्ट पे क्यों चढ़े तो आप दे सकते हैं इसका जवाब कि आप सांस क्यों लेते हैं। Why do you help your neighbour, आप अपने पड़ोसी की मदद क्यों करते हैं। Why do you want to do good acts, आप अच्छे काम क्यों करते हैं। There is no final answer possible, इसका अंतिम कोई आंसर नहीं है। And then there is the fact that Everest is not just a physical climb, और एक ये तथ्य है कि एवरेस्ट पे चढ़ना शारीरिक क्लाइंब ही नहीं है एक कि फिजिकली फिट है तो आप एवरेस्ट पे चढ़ते हैं, ऐसा नहीं है। The man who has been to the mountain top becomes conscious in a special manner of his own smallness in this large universe. जो माउंटेन पे चढ़ते हैं वो इस ब्रह्मांड के इतने बड़े ब्रह्मांड में अपने स्वयं की लघुता के प्रति विशेष तरीके से जागरूक हो जाते हैं, कॉन्शियस हो जाते हैं। वो समझ जाते हैं कि इस पूरे ब्रह्मांड में उनका अस्तित्व छोटा सा है बस।
आगे देखिए next paragraph. The physical conquest of a mountain is only one part of the achievement. ये अचीवमेंट का एकमात्र पार्ट होता है जब आप कॉन्क्वेस्ट विजय हासिल कर लेते हैं, एक पर्वत पे चढ़ जाते हैं शारीरिक रूप से। There is more to it than that, ये उससे कई गुना ज़्यादा होता है। It is followed by a sense of fulfilment, ये एक सेंस ऑफ फुलफिलमेंट, आत्मसंतुष्टि का सेंस होता है, भाव होता है। There is the satisfaction of a deep urge to rise rise above one's surroundings, अपने चारों ओर के वातावरण में खुद को एक संतुष्टि देने का भाव उमड़ता है। It is the eternal love for adventure in man, और ये एक आदमी में शाश्वत प्रेम होता है जो प्रकृति के प्रति होता है, जोखिम लेने का साहस होता है। The experience is not merely physical, और ये जो एक्सपीरियंस अनुभव होता है केवल मात्र फिजिकल नहीं होता है। इट इज़ इमोशनल, ये भावनात्मक, एंड इट इज़ स्पिरिचुअल, ये एक आध्यात्मिक एक्सपीरियंस अनुभव होता है आदमी के लिए। Consider a typical climb, typical climb इसको मानते हुए टूवर्ड्स द समिट, टिपिकल मतलब कठिन, क्लाइंब एक चढ़ान मानते हुए टूवर्ड्स द समिट, समिट की तरफ ऑन द लास्ट हाइट्स, अंतिम जो ऊंचाई है वहां तक जाने के लिए you are sharing a rope with other climber, तो अपनी जो रोप होती है, रस्सी होती है, वो आप दूसरे क्लाइंबर जो आपके साथ चढ़ने वाला उसके साथ आप शेयर करते हैं। He cuts the steps in the hard ice, वो स्टेप्स कट करता है, सीढ़ियाँ बनाता है कठोर बर्फ के अंदर। देन ही बिलेज, फिर वो बिलेज, बिलेज का मतलब होता है फिक्सेस अ रोप, फिर वो रस्सी को जकड़ के बांधता है आपसे। And you inch your way up, और आप धीरे धीरे आगे चलते हैं। द क्लाइंब इज ग्रिम, और क्लाइंब होती है बहुत ही कठिन। You strain every nerves as you take every step, आपकी जो स्ट्रेन ताकत लगाते हैं पूरी पूरी जो नाड़ियाँ होती हैं आपके खींच जाती हैं, मतलब पूरी ताकत लगानी होती है आपको हर कदम के साथ। Famous climbers have left records, और जो फेमस क्लाइंबर्स रहे हैं, ऊपर चढ़ने वाले रहे हैं, उन्होंने कई रिकॉर्ड छोड़े हैं। Of the help given by others, जो दूसरों द्वारा उनके लिए मदद की गई। They have also recorded how they needed just that help, और वो ये बताते हैं कि उनको इस मदद की कितनी ज़रूरत थी। Else they might have given up, शायद अगर उन्हें ये मदद नहीं मिलती तो वो गिवन अप, हार मान जाते, छोड़ देते, चढ़ाई नहीं करते। ब्रीदिंग इज डिफिकल्ट, सांस लेना कठिन हो जाता है। You curse yourself for having let yourself in for this, और आप खुद को कर्स कोसने लगते हैं, खुद को दोष देने लगते हैं कि खुद ने, आपने खुद को क्यों परमिशन दी एवरेस्ट पे चढ़ने की। जब आप रास्ते में होते तो आपको ऐसा लगता है। यू वंडर, आपको आश्चर्य होता है, why you ever undertook the ascent, कि आपने अंडरटुक यानी शुरू ही क्यों की, अंडरटुक यानी प्रारंभ करना, स्टार्ट करना, असेंट यानी चढ़ाई, आपने चढ़ाई शुरू ही क्यों की, आपको ये मन में विचार आने लगते हैं जब आप चढ़ते हैं।
There are moments when you feel, और जब ऐसा मोमेंट आता है जब आप महसूस करते हैं लाइक गोइंग बैक, कि यहाँ से अब वापस चलें बस। It would be sheer relief to go down, कि यहाँ से ये ऐसी बात करना केवल मात्र आपको थोड़ी सी राहत देगा नीचे जाने का, इंस्टीड ऑफ अप, ऊपर जाने के बजाय। But almost almost at once you snap out of that mood, लेकिन तुरंत ही आप स्नैप आउट, स्नैप आउट यानी तुरंत ही आप उससे बाहर आ जाते हैं उस मूड से कि नहीं चढ़ना है हमें, वापस नहीं जाना है। There is something in you, और आपके अंदर कुछ ऐसा होता है that does not let you give up, जो कि आपको गिव अप करने नहीं देता है। गिव अप द स्ट्रगल, कि आपको अब संघर्ष यहाँ से नहीं छोड़ना है। एंड यू गो ऑन, और आप आगे अपनी यात्रा जारी रखते हैं और उस पर चढ़ाई जारी रखते हैं। Your companion keeps up with you, आपके कंपेनियन आपके साथ होते हैं। जस्ट अनदर फी फिफ्टी फीट, बस थोड़े से पचास फीट आगे वाले, और हंड्रेड फीट, शायद सौ फीट, मे बी शायद। यू आस्क योर सेल्फ, आप खुद से कहते हैं, इज़ देयर नो एंड, क्या अब ये ख़त्म नहीं होगा? You look at your companion, आप अपने साथी के सामने देखते हैं, and he looks at you, और वो आपकी तरफ देखता है। क्यों? क्योंकि एक दूसरे को देख के फिर हौसला हिम्मत मिलते हैं कि जस्ट बस पचास फीट है यार, सौ फीट है, फिर ऐसे शायद ज़्यादा भी हो, ऐसे करके एक दूसरे को देखते हैं। यू ड्रॉ इंस्पिरेशन, और आपके अंदर इंस्पिरेशन आती है, प्रेरणा आती है फ्रॉम ईच अदर, एक दूसरे से। एंड देन, और तभी, without first being aware of it, और इससे पहले अनभिज्ञ होते हुए, you are at the summit, और आप शिखर पे पहुँच जाते हैं। Looking around from the summit you tell yourself, आप अराउंड चारों ओर देखते हुए समिट के खुद से कह सकते हैं इट वॉज वर्थ वाइल, कि ये वर्थ वाइल यानी योग्य, ये सार्थक हैं। Other silvery peaks appear through the clouds, बादलों से झांकती हुई उधर चोटियाँ नजर आती हैं। इफ यू आर लकी, यदि आप लकी होते हैं, भाग्यशाली होते हैं, the sun may be on them, तो सूरज उनके ऊपर होता है। The surrounding peaks look like a jewelled necklace around the neck of your summit, तो जो पीक्स होती हैं, चोटियाँ होती हैं, वहाँ पे नेकलेस के समान जो आपने समिट पे चढ़े हैं उसके अंदर मानो एक उसके गले में हार पहना हुआ है, गले का हार पहना हुआ है, ऐसा नज़र आता है। बिलो, नीचे, यू सी वेस्ट वैलीज, नीचे आप देखते हैं कि बड़ी बड़ी घाटियाँ जिनकी स्लोपिंग इनटू द डिस्टेंस, जो कि ऐसे ढलान, ये क्या होती है, ऐसे ढलान वाले, इसे कहते हैं स्लोपिंग, ढलान वाली घाटियाँ नज़र आती हैं दूर दूर तक।
It is an ennobling enriching experience to just look down from the summit of a mountain. ये क्या होता है? इनोबलिंग, इनोबलिंग मतलब शुद्ध, स्वच्छ या परिष्कृत करने वाला, इनरिचिंग एक्सपीरियंस मतलब आपके अनुभव को इनरिच कर देना, बढ़ा देना। To just look down from the summit of a mountain, mountain से नीचे देखना, यू बो डाउन, आप नीचे झुकते हैं सम्मान में, and make your obeisance to whichever obeisance, make your obeisance मतलब हो गया शो योर ओबीडियंस, अपना आभार व्यक्त करना, ठीक है, ओबीसियंस का मतलब हो गया अपना आभार व्यक्त करना। To whichever god you worship, जिस भी भगवान की आप पूजा करते हैं उसके प्रति आप अपना आभार व्यक्त करते हैं कि भगवान हम यहाँ तक चढ़ गए। नेक्स्ट पैराग्राफ है, I left on Everest a picture of Guru Nanak, मैंने गुरु नानक की एक तस्वीर वहाँ पे छोड़ी। Rawat left a picture of goddess Durga, और जो रावत थे उन्होंने, अ, दुर्गा माता की तस्वीर वहाँ पे छोड़ी। Pahudur ji left a relic of the Buddha, और रेलिक यानी होते हैं अपने अवशेष, कुछ अवशेष छोड़े किसके, अ, बुद्धा के। Edmund Hillary had buried a cross under a cross, यानी जो क्रॉस होता है ना ऐसे वाला, ये क्रॉस बरी किया मतलब दफनाया वहाँ पे, कहाँ पे, cairn a heap of rocks and stone, rocks and stone का जो हीप, हीप यानी ढेर होता है ना, उसके अंदर वहाँ पे उसने दफनाया। केयन, केयन मतलब होता है कि यहाँ पे पत्थर और चट्टानें पड़ी, इसके नीचे यहाँ पे उन्होंने क्रॉस रख दिया। इन द स्नो, बर्फ के अंदर। These are not symbols of conquest, ये सिंबल्स इन प्रतीक नहीं थे जीत के, कॉन्क्वेस्ट के प्रतीक नहीं थे, बट ऑफ रिवरेंस, ये रिवरेंस के प्रतीक थे, अपना आभार व्यक्त करने के प्रतीक थे। The experience of having climbed to the summit changes you completely, और यहाँ पे चढ़ने का जो अनुभव है वो आपको पूरी तरीके से बदल देता है। There is another summit, इसके अलावा एक और समिट है। It is within yourself, जो हमारे खुद के अंदर होती है। It is in your own mind, ये हमारे स्वयं के दिमाग में होती है। ईच मैन, प्रत्येक व्यक्ति carries within himself his own mountain peak, प्रत्येक आदमी के खुद के दिमाग में भी माउंटेन पीक, पर्वत की चोटी के समान विचार होते हैं। He must climb it to reach to a fuller knowledge of himself, और इसको यहाँ पे फुलर नॉलेज, पूर्ण ज्ञान के साथ यहाँ पे पहुँचना चाहिए। इट इज़ फियरफुल, ये डरावना होती है, एंड अनस्केलेबल, और ये चढ़ने में कठिन भी होती हैं, जिस पे चढ़ा नहीं जा सके। It can not be climbed by anyone else, और इस पे कोई दूसरा नहीं चढ़ सकता। You yourself have to do it, ये तुम्हें स्वयं करना पड़ेगा। The physical act of climbing to the summit of a mountain, और एक फिजिकल क्लाइंब जो माउंटेन पे चढ़ने का होता है, Outside is akin to the act of climbing the mountain within. Akin to यानी के समान, बिल्कुल उसके समान, कैस के समान, जैसा कि पर्वत के ऊपर चढ़ना मुश्किल होता है उसके के जैसा का जैसा अपने मन के जो शिखर होता है उस पर चढ़ना उसके समान ही होता है, बिल्कुल उसके जैसा होता है, कठिन होता है। The effects of both the climbs are the same, दोनों पे चढ़ना एक समान होता है। Whatever the mountain you climb is physical or emotional and spiritual, the climb will certainly change you. चाहे चढ़ना कैसा भी हो, फिजिकल शारीरिक हो, इमोशनल भावनात्मक, स्पिरिचुअल आध्यात्मिक रूप से हो, या चाहे कैसे भी हो, यह आपको पूरी तरह निश्चित तौर पे खुद को चेंज करता है। It teaches you much about the world, ये आपको दुनिया के बारे में सिखाता है, एंड अबाउट योर सेल्फ, और खुद के बारे में सिखाता है। आई वेंचर टू थिंक, और मैं ये कहने का साहस करता हूँ, that my experience as an Everester, मेरा अनुभव जो एक एवरेस्ट पर चढ़ने वाले व्यक्ति के रूप में है, has provided me with the inspiration, जो कि मुझे इंस्पिरेशन देता है, टू फेस लाइफ्स ऑर्डील्स, जो कि मुझे लाइफ में ऑर्डील्स और जितने भी ऑर्डील्स मतलब जितने भी कठिन समय आता है, पेनफुल एक्सपीरियंसेस जो भी मेरे होते हैं उनसे सामना करने के लिए रिजोल्यूट करता है, मुझे दृढ़ संकल्पित करता है, डिटर्मिनेशन या फर्मनेस मजबूती प्रदान करता है। Climbing the mountain was a worthwhile experience, पर्वतों पे चढ़ना एक वर्थवाइल सार्थक अनुभव होता है। The conquest of the internal summit is equal worthwhile, और इसी प्रकार इंटरनल हमारे अंदर की जो समिट होते हैं उस पर चढ़ना भी सार्थक होता है उसी के समान। द इंटरनल समिट्स आर, और जो अपने इंटरनल समिट्स होती हैं परहैप्स शायद हायर देन एवरेस्ट, जो कि एवरेस्ट से भी शायद ऊपर हो सकती हैं, ठीक है। तो ये अपने एच पी एस अहलूवालिया हैं जिन्होंने ये चैप्टर लिखा है। तो हम नेक्स्ट पार्ट में मिलेंगे और उसमें हम इसके क्वेश्चन आंसर करेंगे। तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।